Hello guys, welcome back to my channel drama series. Part eight तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि चाय कामनी को आधी अधूरी सच्चाई बता देता है, पर वो इस बात की गवाही देने के लिए तैयार नहीं होता कि उसका विद्या के साथ चक्कर है। तो बेचारी कामनी पूरी तरह परेशान हो जाती है, पर चाय जाने से पहले कामनी को ये भी कहता है कि उसके पास एक सबूत है जिससे वो विद्या को उसके बेटे की लाइफ से बाहर निकाल सकती है। तो बेचारी कामनी उसी सबूत का इंतजार करती है।
इधर विद्या पूरी तरह परेशान होती है कि चाय ने आखिरकार अंदर जाकर क्या बका होगा, कहीं उसने उसका भांडा तो नहीं फोड़ दिया। और बेचारी विद्या यही सब सोच सोच कर पगला रही होती है कि तभी वहाँ पर कामनी आती है। तो विद्या कामनी से पूछती है कि आखिरकार चाय ने क्या कहा। तो कामनी कहती है मैं तुम लोगों को सारी सच्चाई बताऊंगी, लेकिन एक बार बीपी को आने दो, वो कहाँ पर है। तो मान कहता है बीपी मेरे रूम में है, मैंने उसे वहाँ पर लॉक कर दिया था। तो आंटी जैन कहती है मान तुम बीपी के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। तो मान कहता है बीपी चाय को रोक रही थी इसलिए मुझे उसके साथ ऐसा करना पड़ा। आगे वो लोग बीपी से मिलने के लिए रूम में जाते हैं, पर बीपी रूम में नहीं रहती। तो वो लोग परेशान हो जाते हैं कि आखिरकार बीपी गई तो गई कहाँ, और वो लोग हर जगह बीपी को ढूंढते हैं पर उन्हें कहीं भी बीपी नहीं मिलती। कि तभी उन लोगों को पता चलता है कि नच ने मान के रूम की चाबी मांगी थी और नच ने ही शायद बीपी को भगाया है। तो कामनी कहती है नच कहाँ है, उसे ढूंढ कर लाओ। तो नौकर कहते हैं हम लोगों ने हर जगह नच को ढूंढ लिया पर नच कहीं पर भी नहीं है। तो सारे लोग नच का इंतजार करते हैं कि आखिरकार नच कब आएगा। इधर नच ये सब देख लेता है तो बेचारा डर के मारे घर के अंदर नहीं जाता, क्योंकि उसे पता होता है कि अगर एक बार वो घर के अंदर चला गया तो उसकी सामत आनी तो तय है। तो नच सीधा वीना के घर जाता है और कहता है मुझे आज रात यहीं रहने दो, अगर मैं घर गया तो मेरी वाट लग जाएगी। तो वीना कहती है मैं तुम्हें यहाँ पर कैसे रख लूँ, तुम एक लड़के हो। तो नच कहता है वैसे भी तुम जानती हो मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं तुम्हारे साथ ऐसा वैसा कुछ भी नहीं करूँगा। तो वीना ये बात सुनकर नच पर ही भड़कने लगती है और उसे मारने लगती है। तो नच उसे रोकता है और अपनी बाहों में कसकर भर लेता है। आगे वो दोनों इसी चक्कर में एक दूसरे के तरफ खींचे चले आते हैं और वो दोनों एक दूसरे को किस कर लेते हैं। तो बेचारी वीना ये सब देखकर शॉक्ड हो जाती है और नच को एक थप्पड़ मारकर वहाँ से चली जाती है। तो नच ये सब देखकर स्माइल करता है। इधर वीना को भी ये सब धीरे धीरे अच्छा लगने लगता है, क्योंकि वो भी नच को धीरे धीरे पसंद करने लगती है।
इधर विद्या पूरी तरह बौखलाई हुई होती है और वो चाय को कॉल करके कहती है मुझे तुमसे मिलना है। तो चाय कहता है फिर ठीक है मेरे अड्डे पर आ जाओ। आगे विद्या चाय के अड्डे पर जाती है और कहती है आखिरकार तुम मेरा कब तक पीछा करते रहोगे, आखिरकार तुम मुझसे क्या चाहते हो। तो चाय कहता है मुझे जो करना था मैंने वो कर दिया है, इसके आगे अब जो तुम्हारे साथ होगा वो तुम खुद सोच लेना। तो विद्या कहती है तुम मुझे उस पेटीकोट की वजह से धमकी दे रहे हो ना, आज मैं उस पेटीकोट को तुम्हारे पास से लेकर ही जाऊंगी। और विद्या पूरे रूम की छानबीन करने लगती है ताकि उसे वो पेटीकोट मिल जाए, पर उसे कहीं भी वो पेटीकोट नहीं मिलता। तो वो चाय से पूछती है कि आखिरकार वो पेटीकोट कहाँ पर है।
तो चाय उसे कुछ भी नहीं बताता और उसे वहाँ से जाने को कहता है, पर विद्या वहाँ से जाने का नाम ही नहीं लेती, उल्टा चाय पर भड़कने लगती है और उसे बुरा भला कहने लगती है। तो चाय को भी गुस्सा आ जाता है और विद्या को कहता है अगर तुम यहाँ से नहीं गई तो उसके बाद तुम्हारे साथ जो होगा उसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। तो विद्या फिर भी नहीं मानती और चाय पर हमला कर देती है, जिससे चाय पूरी तरह जख्मी हो जाता है। तो चाय को भी गुस्सा आ जाता है और वो विद्या के साथ बदतमीजी करने लगता है, जिस चक्कर में विद्या बेहोश हो जाती है। तो चाय विद्या को होटल से ले जा रहा होता है कि तभी रास्ते में विद्या को होश आ जाता है। तो विद्या चाय को सबक सिखाने के लिए अपना ट्राउजर खोलकर चाय के मुंह पर बांध देती है और उसका गला मोकने लगती है, जिस वजह से चाय की अनबैलेंस हो जाती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है।
गाड़ी।
तो विद्या फिर भी चाय का गला नहीं छोड़ती और उसे मारकर ही दम लेती है, जिस चक्कर में सच में चाय की मौत हो जाती है। तो विद्या ये सब देखकर पूरी तरह घबरा जाती है और अपने इस कारनामे को छुपाने के लिए चाय को एक सुनसान जगह पर लेकर जाती है और उसे पानी में धक्का दे देती है ताकि उसके इस कारनामे के बारे में किसी को भी कुछ ना पता चले। अगले दिन नच चोरी छुपे घर आता है ताकि उसे कोई ना देखे, पर कामनी उसे देख लेती है। आगे कामनी नच की वाट लगाती है और कहती है बीपी कहाँ है, मुझे सच सच बताओ। तो नच पहले तो बताने से मना कर देता है, लेकिन जब मान उसे मारने लगता है और उसे डराने लगता है तो बेचारा नच मान के डर से उन लोगों को सारी सच्चाई बता देता है कि बीपी अपने दोस्त मानवाद के घर पर है और वहीं पर वो रह रही है। तो वो लोग बीपी से मिलने के लिए मानवाद के घर की तरफ निकल जाते हैं। इधर बीपी और मानवाद साथ में अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं। तो मानवाद बीपी से अपने दिल की सारी बातें करती है कि पोंग ने उसे किस तरह धोखा दिया। जब वो पोंग से मिलने गई थी तो पोंग वहाँ पर किसी और लड़की के साथ मिल रहा था और उस लड़की ने खुद ही ये कबूल भी किया था कि वो पोंग की गर्लफ्रेंड है। तो बीपी कहती है क्या तुम किसी के भी कहने पर ये मान लोगी कि वो लड़की पोंग की गर्लफ्रेंड थी? क्या तुमने पोंग से इस बारे में पूछा? जब तक तुम दोनों आमने सामने बैठकर एक दूसरे से बात नहीं कर लेते तुम दोनों के कभी भी गिले शिकवे दूर नहीं होंगे और तुम दोनों के बीच इसी तरह गलतफहमी पैदा होती रहेगी। मेरी मानो तो तुम दोनों एक दूसरे के साथ बैठकर बातें करो और अपने बीच के सारे मसले को दूर करो। तो मानवात कहती है मुझे जो जानना था मैं जान चुकी हूँ और मुझे लगता है कि पोंग मुझे धोखा दे रहा है और मैं इस बारे में और नहीं सोचना चाहती। मेरा ये सब सोच सोचकर ऑलरेडी दिमाग खराब हो गया है। तो बीपी कहती है तुम शांत हो जाओ। कि तभी वहाँ पर कामनी और मान आ जाते हैं। तो मानवाद मान को देखकर पूरी तरह हैरान होती है। तो मान कहता है तुम बीपी की फ्रेंड हो? तो मानवाद कहती है हाँ, हम दोनों स्कूल में मिले थे। आगे कामनी बीपी को देखकर बहुत खुश होती है। तो कामनी बीपी से पूछती है तुम महल छोड़कर यहाँ पर क्यों आ गई, आखिरकार हम लोगों से ऐसी क्या गलती हो गई थी? तो बीपी कहती है मैं आप लोगों को छोड़कर आना नहीं चाहती थी, लेकिन आप ज़बरदस्ती मेरी शादी मान से करवा रही थी जो ठीक नहीं था, इसी वजह से मैं वहाँ से भाग आई। तो कामनी कहती है तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था ना कि तुम मेरा साथ कभी भी नहीं छोड़ोगी, तो तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो, तुम्हें वापस महल चलना होगा। तो बीबी कहती है ठीक है मैं आपके साथ ज़रूर चलूँगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, जब तक आप इस शादी को कैंसिल नहीं करती तब तक मैं महल नहीं जाऊँगी।
तो बेचारी कामनी को मजबूरन बीपी और मान की शादी को कैंसिल करना पड़ता है। आगे कामनी बीपी को लेकर घर जाती है तो मान बीपी को घर वापस आता देख बहुत ही खुश होता है, पर वो जाहिर नहीं करता कि तभी मान को पता चलता है कि विद्या की तबीयत खराब है। तो मान उसकी तबीयत पूछने के लिए उसके रूम में जाता है और विद्या से पूछता है आखिरकार तुम्हें क्या हुआ। तो विद्या कहती है मुझे बीपी की टेंशन हो रही थी ना, इसी वजह से मेरी तबीयत खराब है। वेल विद्या सबको ये बात नहीं बताती कि उसने एक मर्डर किया है जिस वजह से उसकी हालत ऐसी हो गई है। तो मान कहता है तुम्हें बीपी की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो वापस आ गई है। तो विद्या जैसे ये सुनती है उसका तो दिमाग ही बौखला जाता है, क्योंकि उसने बड़ी मुश्किल से बीपी को इस घर से बाहर निकाला था और वो फिर से यहाँ पर टपक पड़ी है उसके मान पर डोरे डालने के लिए। आगे विद्या बीपी से मिलने के लिए जाती है और उसे खूब मारती है और कहती है तुम यहाँ पर दोबारा वापस इसलिए आई हो ना ताकि तुम मेरे मान पर डोरे डाल सको, लेकिन तुम याद रखना मैं तुम दोनों की शादी कभी भी होने नहीं दूंगी। और विद्या बीपी को खूब मारने लगती है। तो बीपी कहती है मैडम आप शांत हो जाइए, आंटी ने ये शादी कैंसिल कर दी है और मैं यहाँ पर आने के लिए इसलिए मानी हूँ क्योंकि आंटी ने शादी को कैंसिल कर दिया है, इसलिए आप निश्चिंत हो जाइए, मैं आपसे आपके मान को कभी भी नहीं छीनूंगी। तो विद्या ये सुनकर खुश हो जाती है और कहती है तुम्हें ये बात मुझे पहले बतानी चाहिए थी ना, ताकि मैं तुम्हें इतना नहीं मारती और ना ही तुम्हें टॉर्चर करती। और विद्या बीपी को टॉन्ट मारकर वहां से चली जाती है। आगे विद्या मान के पास जाती है और उस पर डोरे डालने की कोशिश करती है। तो मान को ये सब अच्छा नहीं लगता, लेकिन वो विद्या को सैड भी नहीं देख सकता, इसलिए वो उसके साथ हंस हंस कर बातें करता है। तो विद्या कहती है हमारी सगाई को सात साल हो गए हैं, अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। तो मान कहता है इतनी जल्दी क्या है। तो विद्या कहती है इतनी जल्दी कहाँ है, मैंने तुम्हारा सात साल इंतजार किया है और अब तुम मुझसे शादी करना नहीं चाहते, आखिरकार ऐसा क्यों है। तो मान कहता है ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तुमसे शादी करना जरूर चाहता हूँ, मैंने तुम्हें प्रॉमिस किया है और मैं अपना प्रॉमिस कभी भी नहीं तोड़ता। तो विद्या कहती है जब तुमने मुझसे शादी करने का वादा कर ही दिया है तो अब प्रॉब्लम क्या है, चलो हम लोग शादी कर लेते हैं। तो मान कहता है ठीक है। आगे मान कामनी के पास जाता है और कामनी को बताता है कि वो विद्या से शादी करना चाहता है। तो कामनी ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और उन दोनों की शादी पर ऑब्जेक्शन लगा देती है और कहती है मैं तुम दोनों की शादी को अप्रूव नहीं कर सकती। तो विद्या ये सब सुनकर तो पूरी तरह पागल हो जाती है और आंटी को कहती है आंटी आखिरकार आपको मुझसे क्या प्रॉब्लम है, पहले तो आप हम दोनों की शादी करवाने के लिए मरी जा रही थी, लेकिन अब क्या हो गया। तो कामनी कहती है पहले की बात कुछ और थी और अब की बात कुछ और है, मैं तुम दोनों की शादी होने नहीं दूंगी। और कामनी ये कहकर वहां से चली जाती है। तो विद्या मान पर ही गुस्सा निकालने लगती है और कहती है माँ की प्रॉब्लम क्या है, वो हमारी शादी होने देना क्यों नहीं चाहती, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती, प्लीज़ अपनी माँ को समझाओ।
तुम्हारी।
और विद्या मान को इमोशनली ब्लैकमेल करने लगती है। तो बेचारा मान भी विद्या की बातों पर आ जाता है और अपनी माँ के पास जाता है और उनसे पूछता है कि आखिरकार वो उन दोनों की शादी होने देना क्यों नहीं चाहती। तो कामनी कहती है तुम मेरे इकलौते बेटे हो और मैं अपने इकलौते बेटे की शादी एक ऐसी लड़की से नहीं कर देना चाहती जो उसके लायक नहीं है, विद्या तुम्हारे लायक नहीं है, इसलिए उससे शादी मत करो। तो मान कहता है मैंने विद्या से प्रॉमिस किया था कि मैं उससे शादी करूंगा, मैं पीछे नहीं हट सकता। तो कामनी कहती है, क्या तुम एक प्रॉमिस के चक्कर में अपनी लाइफ बर्बाद करना चाहते हो? वो लड़की तुम्हारे लिए सही नहीं है। अगर तुम दोनों की शादी हो भी गई तो तुम कभी भी खुश नहीं रह पाओगे। तुम अपनी माँ की बात क्यों नहीं मानते? मैं तुम्हारी माँ हूँ और मैं तुम्हारे लिए जो भी सोचूंगी वो तुम्हारे भले के लिए ही सोचूंगी। मेरी बात मानो, वो लड़की तुम्हारे लिए सही नहीं है। तो मान कहता है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं विद्या से ही शादी करूंगा। और मान ये कहकर वहां से चला जाता है। तो आंटी जैन कहती है, हम मान को कैसे रोकेंगे, हमारे पास कोई सबूत नहीं है विद्या के खिलाफ। उस चाय ने भी कहा था कि उसके पास विद्या के खिलाफ कोई सबूत है और चाय ने हमें प्रॉमिस किया था कि वो हमें वो सबूत भेजेगा, लेकिन वो कब भेजेगा वो पता नहीं। हम कब तक उस सबूत का इंतजार करेंगे? अगर उस सबूत आने से पहले मान और विद्या की शादी हो गई तो बहुत बड़ा बवाल हो जाएगा।
हमें
कोई और रास्ता ढूंढना होगा इन दोनों की शादी को रोकने के लिए। तो कामनी ये सब सुनकर सोच में पड़ जाती है कि तभी उसके दिमाग में एक आइडिया आता है उन दोनों की शादी को रोकने का। इधर मान बीपी का पीछा नहीं छोड़ता और उसके करीब जाने की कोशिश करता है, पर बीबी उससे दूर भागने की कोशिश करती है। आगे मान अपनी माँ को ऐलान कर देता है कि वो विद्या से बहुत जल्द शादी करने वाला है। तो कामनी फिर से ऑब्जेक्शन लगाने लगती है। तो विद्या कहती है, हम दोनों की एंगेजमेंट सात साल पहले ही हो चुकी है, तो अब हम दोनों की शादी हो जाएगी, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? तो कामनी कहती है, तुम दोनों की एंगेजमेंट हो गई, कब और कहाँ? मुझे तो इस बारे में कुछ भी नहीं पता। तो विद्या ये सब सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, आंटी आपको आखिरकार हो क्या गया है, हम दोनों की सगाई हो चुकी है। तो कामनी कहती है, अगर तुम दोनों की सगाई हो चुकी है तो तुम्हारी अंगूठी कहाँ है? तो मान कहता है, विद्या के हाथ में है वो अंगूठी। और मान विद्या को वो अंगूठी दिखाने को कहता है। तो बेचारी विद्या पूरी तरह हैरान होती है क्योंकि उसके पास तो वो अंगूठी होती ही नहीं। तो कामनी कहती है, तुम दोनों की सगाई हो चुकी है और तुमने हमारी पुश्तैनी अंगूठी इसे पहनाई थी, तो वो फिर अंगूठी कहाँ पर है? अगर तुम दोनों चाहते हो कि मैं तुम दोनों की शादी को अप्रूव कर दूं तो वो अंगूठी लाओ, अगर वो अंगूठी तुम दोनों को नहीं मिली तो ये शादी कभी भी नहीं होगी। तो विद्या कहती है, वो अंगूठी मेरे पास ही है, मैं अभी लेकर आती हूँ। आगे विद्या अपने रूम का पूरा कोना कोना छान मारती है पर उसे कहीं भी अंगूठी नहीं मिलती। तो मान विद्या को कहता है, आखिरकार तुमने वो अंगूठी कहाँ पर रख दी जो तुम्हें मिल नहीं रही? तो विद्या कहती है, मुझे भी समझ में नहीं आ रहा, मैंने उसे अपने पास ही रखा था पर अभी मुझे मिल नहीं रहा। आगे विद्या हर जगह पता लगाती है उस अंगूठी के बारे में, पर उसे वो अंगूठी कहीं भी नहीं मिलती। इधर बीपी इस बारे में सुन लेती है कि अगर वो अंगूठी नहीं मिली तो कामनी उन दोनों की शादी होने नहीं देगी। आगे बेचारी विद्या थक हार कर कामनी के पास आती है और उन्हें कहती है, मुझे वो अंगूठी नहीं मिली। तो कामनी कहती है, अगर वो अंगूठी नहीं तो तुम दोनों की शादी भी नहीं। तो बेचारी विद्या ये सब सुनकर टेंशन में आ जाती है।